कौन नहीं चाहता है कि उसके पास धन नहीं हो आज के जबाने में सब कोई चाहता है कि उसके पास बहुत सी मातरा में धन हो हर इंसान चाहता है कि वो अमीर बन जाए और अमीर बनने के लिए क्या करना है इस वीडियो में आपको मैं बतलाओंगा आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको चार लवंग लेना है और एक निम्बू लेना है और निम्बू और लवंग का कमाल देखिए कैसे आपको अमीर बनाएगा इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको समझ में आएगा यह चार मिनट-पांच मिनट का यह जो वीडियो है इसको आप पे समय दे देते हैं तो आप पे अमीर बन सकते हैं आप भी अपना भाग अजमाईए बहुत सारे लोग है सुचते हैं कि हम क्यों इसे बेकार की बातों में परें आप कहीं भी जाते हैं बहुत सारे टाइम बरबाद करते हैं एक बार यहां पे चार मिन और बहुत सारे ने इसका फायदा उठाया है इसके लिए आपको चार लवंग की आउसकता होगी और एक निम्बू की आउसकता होगी इसके करने के बाद में आपके पास धन की धन ही बिरीधी होगी अगर आप मेरी चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बिल घंटी को दबा लीजिए ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा तो आईए हम बताते हैं कि कैसे धन की बिरीधी के लिए या टोटका हम करेंगे सबसे पहले आपको क्या करना है एक निम्बू लेना है और एक परकिरिया रभी वार के दिन करना है और सो मौर के दिन करना है आपको एक निम्बू लेना है और चार लवंग लेना है निम्बू लेने के बाद में आपको क्या करना है यह जो चारों लवंग है इसमें लगा देना है कैसे तो आईए हम बतलाते हैं कैसे इसमें करना है ध्यान से इस वीडियो के दिखिएगा तभी आपको समझने आएगा साइड से इस तरह से निम्बू को हम काट देंगे उसके बाद में हम यहाँ पी इस तरह से इस निम्बू को लगा देंगे चार यहां पे जो लवंग है यहां पे निम्बू के उपर लगा देंगे इस तरह से लगा देंगे ध्यान से इस विडियो के देखिए तभी आपको समझ में आएगा जब इस तरह से लगा देंगे उसके बाद में आपको क्या करना है लाल चंदन इस पे थोड़ी थोड़ी भाग में यहां पे छिरीक देना है इस तरह के बाद आपको क्या करना है लाल चंदन छिरीकने के बाद में एक मंत्र है उस मंत्र का उचारन आपको करना है कौन सा मंत्र है इस पे हम लिख करके आपको बतला रहा है आईए हैं वह मंत इस परकार से हैं ध्यान से देखिएगा आपको अगर कहीं भी दिखा थो तो नीचे कमेंट बक्स में जाएए और वहां पर बोलिए कि यहां पर हमको दिखात है पिलिज हेल्प किजी हम आपकी जरूर मदद करें यहां पर आपको लिखना है ओम श्री हनुमते नमा यहां आपका यह मंत्र है आपका यह मंत्र है ओम श्री हनुमते नमा इस मंत्र को 108 बार जब करना है इसको अपने हाथ में रखना है और हाथ में रखने के बाद में इस मंत्र को 108 बार पढ़ना है और 108 बार पढ़ने के बाद में क्या करना है इसको आप अपने घर के किसी भी कोने में रख दीजिए साथ दिन के बाद में आपके घर में धन की बिडिधी होने लगेगी यह आजमाया गया टोटका है आप भी आजमाईए आप भी खल पाईए अगर आपको कहीं भी दिकत है समझ में नहीं आ रहा है तो नीचे कमेंट बक्स में जाईए बोलिए गुरु जी हमें यहाँ पर दिकत हो रहा है प्लीज हेल्प कीजिए हम आपकी जरूर मदद करेंगे